नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं प्रोनाउन का Relative Pronoun जो हमने स्टार्ट कर रखा था काफ़ी टाइम से। डिटेल से हम प्रोनाउन को कर रहे हैं और अपने इस Relative Pronoun में आज बारी आई है Which और What की और what versus that की। तो ये दो कॉन्सेप्ट जो है हम बहुत बढ़िया डिटेल से इन चीज़ों को करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। साथ ही साथ ये सेवन्थ पार्ट है, इससे पहले वाले जो छह पार्ट है प्रोनाउन को हम बहुत अच्छे से डिटेल से एक एक चीज़ हम जान रहे हैं। जो पीछे के जो छह पार्ट्स हैं या छह वीडियोज़ हैं, एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, तो जाकर आप वहाँ से पूरा का पूरा प्रोनाउन कवर कर सकते हैं। बेसिक्स भी अच्छे से कवर कराए हैं तो वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंट्रोडक्शन देखते हैं कि प्रोनाउन कहते किसको हैं। तो प्रोनाउन जो है एक ऐसा वर्ड जो नाउन की जगह पे यूज हो जाए। भाई नाउन क्या होता है? नाउन किसी व्यक्ति का नाम, किसी स्थान का नाम, या फिर कहीं एक सिंपल सी टर्म, एक नेमिंग वर्ड है, और उस नेमिंग वर्ड की रिपीटिशन रोकनी है तो हमें प्रोनाउन चाहिए होता है। तो यहां पर प्रोनाउन की डेफिनेशन क्या हो जाएगी? A word used in place of a noun. Noun की जगह पे होने वाले यूज होने वाले शब्द को प्रोनाउन कहते हैं। अब ये तो होगी डेफिनेशन। हर बार अपनी वीडियो के अंदर मैं डेफिनेशन से स्टार्ट करता हूं। हम इतनी बार डेफिनेशन देख चुके हैं, मुझे लगता है कि हर बच्चे को अब ये याद हो गई होगी। अब बात उठती है कि सर प्रोनाउन होते कितने टाइप के हैं? तो ये प्रोनाउन कितने टाइप के होते हैं ये आपके सामने ये टेबल रही। देखिए प्रोनाउन जो है यहाँ पर personal pronoun, possessive pronoun, reflexive pronoun, emphatic pronoun, distributive pronoun, demonstrative pronoun, relative pronoun, reciprocal pronoun, interrogative और इंडेफिनिट, इतने टाइप के प्रोनाउन होते हैं। कोई एक आधा बच जाता है तो उसे मिसलेनियस में डाल दिया जाता है। क्लियर? अब बात यह आती है कि सर इतने टाइप के तो आपने बोल दिए कि इतने टाइप के तो प्रोनाउन होते हैं, हो कितने चुके हैं अब तक? तो एक बार इसका भी ओवरव्यू ले लेते हैं कि कितने हो चुके हैं। तो अपना पर्सनल प्रोनाउन खत्म हो चुका है, पोसेसिव प्रोनाउन खत्म हो चुका है, रिफ्लेक्सिव भी खत्म हो चुका है, एम्फेटिक भी खत्म हो चुका है, डिस्ट्रीब्यूटिव भी खत्म हो चुका है, डेमोन्स्ट्रेटिव भी हो चुका है। अब चल क्या रहा है? Relative Pronoun चल रहा है। और Relative Pronoun के अंदर भी हमने who, whom, that, इन तीन प्रोनाउन को यानी तीन Relative Pronoun को हम कवर कर चुके हैं। और आज जो है हम किसको कवर करेंगे? आज हम Which और What, ये दो Relative Pronoun आज हम कवर कर लेंगे। तो हद मार के हम कह सकते हैं कि तीन से चार वीडियोस और आएंगे, अपना पूरा प्रोनाउन खत्म हो जाएगा। क्लियर? और आज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज आपको एक हाई एडवांस कह सकते हैं कि that versus What का एक कॉन्सेप्ट आपको पता चलेगा। बहुत बढ़िया से डिटेल से इन चीज़ों को करेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये आपको ओवरव्यू समझ में आ गया होगा कि हम कहां पर कौन से पड़ाव पर हैं। तो अभी सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं विच को। ओके, तो यूज ऑफ which, पहले तो आप लोगों को एक छोटी सी इसकी डेफिनेशन दे देता हूं कि विच की डेफिनेशन क्या है। देखिए, विच की डेफिनेशन कहती है कि अगर एक पूरे के पूरे क्लोज को रेफर कराने के लिए Relative Pronoun की जरूरत होती है या Relative Pronoun लिखना होता है तो वह कौन सा होगा, वह विच होगा। या फिर इसकी जो दूसरी डेफिनेशन बनती है, यदि एक Relative Pronoun का एंटीसीडेंट एक क्लोज हो तो फिर which relative pronoun use होगा वहां पर। ओके, यहां पर ध्यान से समझना, यदि एक Relative Pronoun का एंटीसीडेंट एक क्लोज हो तो फिर which relative pronoun use होगा यहाँ पर। अब बात आती है कि सर एंटीसीडेंट क्या होता है, तो एंटीसीडेंट क्या होता है इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन यहाँ पर लिख रखी है। एंटीसीडेंट वह नाउन प्रोनाउन क्लोज है जो कि रेफर किया जाता है किसी Relative Pronoun के द्वारा। ओके, मुझे लगता है कि ये चीज़ चीज़ें आपको शायद समझ में नहीं आई होंगी क्योंकि डेफिनेशन पढ़ने से चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं। तो स्टार्टिंग में आप लोगों को ये डेफिनेशन इसलिए दिखाई है क्योंकि मैं दोबारा से भी लेके आने वाला हूँ, लेकिन जब दोबारा से लेकर आऊँगा तब आपको उससे पहले मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स विद प्रैक्टिकल चीज़ें करवा चुका हूँ, प्रैक्टिस करवा चुका हूँ, तब देखना ये तीनों की तीनों चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही होंगी। अब ये क्लोज क्या होता है, देखिए ये वाली जो चीज़ है वो अब नहीं आएगी क्योंकि इससे पिछली वाली वीडियोस आप देखेंगे जिसके अंदर मैंने क्लोज के ऊपर स्पेशल फ्रेज एंड क्लोज के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाई है, तो जाकर वो देख लेना, तो क्लोज अच्छे से समझ आ जाएगा किसको कहते हैं। हाँ, आज की डेट में आपको यानी आज की वीडियो के अंदर आपको एंटीसीडेंट के बारे में पता चल जाएगा, ये Relative Pronoun which के बारे में पता चल जाएगा। तो अब आपको ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर ये डेफिनेशन अगर समझ में नहीं आई है तो टेंशन नहीं लेने का। अभी आप ही क्या किस पे चलते हैं, एक बार सबसे पहले हम कुछ एग्जाम्पल के थ्रू इन चीज़ों को समझ लेते हैं, फिर दोबारा से उनकी डेफिनेशन के ऊपर जाएंगे और फिर देखते हैं कि कितना हमें समझ में आया और कितना नहीं आया। तो आपके सामने तीन एग्जाम्पल लिखे हुए हैं और इन तीन एग्जाम्पल को जैसा हमारी जो ट्रिक रहती है करने की वो ये कि सबसे पहले इन तीनों को ब्रेक किया जाए। ब्रेक किया जाएगा मतलब हर एक वर्ड का एक्सरे करना है, हमने जानना है कि आर्यंस को इंग्लिश ग्रामर में या उसमें पार्ट्स ऑफ स्पीच में इसको क्या कहेंगे, हेड को क्या कहेंगे, हॉर्स को क्या कहेंगे, इनको क्या कहेंगे, देर को क्या कहेंगे। तो हमारी जैसे हमेशा ट्रिक चलती आई है कि फर्स्ट ऑफ ऑल हम इनको ब्रेक करेंगे, ब्रेक करने के बाद हम जो बीमारी है उसको पकड़ेंगे, जो प्रॉब्लम है हम उसके ऊपर जाएंगे। तो पहले सेंटेंस पे आते हैं। पहला सेंटेंस कह रहा है कि Aryans had horses in their army that was the main reason for their victory over the people of Harappan civilization.
यहां पर अगर ब्रेक करने की बात करें तो हेड से ब्रेक करते हैं, तो हेड हो गया यहां पर मेन वर्ब, आर्यंस यहां पे क्या हो गया सब्जेक्ट, हॉर्सेस यहां पर क्या हो जाएगा ऑब्जेक्ट, इन यहां पर क्या हो जाएगा प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद उसके क्या आते हैं प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट, तो ये क्या हो जाएगा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा। देयर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला क्या हो जाएगा पोसेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा। अब यहां पर ये चीज हो गई। ये दैट क्या है, ये दैट जो है वो एक Relative Pronoun है। वोज क्या है, फिर से मेन वर्ब आ गई यहां पर। रीजन क्या है, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। मेन इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, और दा क्या है आर्टिकल है। फॉर क्या है प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, तो विक्ट्री क्या बनेगी प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगी। और देयर इस विक्ट्री के ऊपर अधिकार जताने वाला क्या है पोसेसिव एडजेक्टिव है। अब यहां पर ओवर क्या है, ओवर फिर से एक और प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, तो पीपल यहां पे प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट बन जाएगा। ऑफ फिर से प्रीपोजिशन है, और हड़प्पन सिविलाइजेशन ये पूरा का पूरा आपका प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। दो नाउन, देखिए हड़प्पन सिविलाइजेशन, अगर दो नाउन मिलके एक नाउन का काम करते हैं तो इसे कंपाउंड नाउन कहते हैं, तो हड़प्पन सिविलाइजेशन यहाँ पे कंपाउंड नाउन कहलाएगी। तो ये हो गया हमारे सामने the article होते हैं। यहाँ पर लिख देता हूं कि देखिए ए, एन और द, ये तीन आर्टिकल होते हैं। मैं बार बार चीज़ें आपको बताता रहा हूँ, जब भी हमने इंग्लिश ग्रामर की वीडियो स्टार्ट की है तब से मैंने आपको बताया कि ए एन the तीन आर्टिकल होते हैं, और मैं इनको लिखता नहीं हूँ क्योंकि ज़्यादा खिचड़ी पक जाती है। तो ये सब चीज़ें होगी। एक बार तीनों के तीनों सेंटेंसेस ब्रेक कर लेते हैं, फिर प्रॉब्लम की बात करेंगे। अच्छा, इसकी हिंदी बता देता हूँ पहले आपको। Aryans had horses in their army, that was the main reason for their victory over the people of Harappan civilization. इसकी हिंदी होगी कि आर्यंस की आर्मी में घोड़े थे और ये मेन रीजन था या ये मेन कारण था उनकी जीत का हड़प्पा हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोगों पर। तो ये होगी आपके सामने फर्स्ट सेंटेंस की हिंदी। सेकंड सेंटेंस को ब्रेक और कर लेते हैं। Rohan always blames other for his failures, that is not liked by his friends. तो यहां पर वर्ब क्या है, ये वर्ब होगी हमारे सामने ब्लेम्स, ये होगी हमारे सामने वर्ब। ऑलवेज क्या है, इस वर्ब को क्वालिफाई करने वाला एक वर्ड है, और एक ऐसा वर्ड जो वर्ब के बारे में बताए उसको क्या कहते हैं हम, उसको कहते हैं हम एडवर्ब।
ये रोहन क्या है? रोहन भैया यहाँ पे सब्जेक्ट है। क्लियर। ब्लेम्स किसको करते हैं? अदर्स को ब्लेम किया गया है, तो ब्लेम का रिसीवर हो जाएगा अदर्स, तो अदर बन जाएगा यहाँ पर ऑब्जेक्ट। फोर क्या है? प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, तो फेलियर इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। He is इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव बन जाएगा यहाँ पर। ओके, that relative pronoun है, is helping verb है, not adverb है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन कहेंगे, adverb of negation. Liked main verb है, बाय प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, तो फ्रेंड्स प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट बन जाएगा। He is इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको पता होंगी, क्योंकि मैंने फर्स्ट वीडियो से आप लोगों को ब्रेक करना सिखा दिया था कि कैसे ब्रेक करना है, और ब्रेक करने का जो कॉन्सेप्ट है वो आपकी मतलब ये कह सकते हैं कि क्लियरिटी लाता है चीज़ों के अंदर, समझने के अंदर कि भाई ये चीज़ क्यों हो रही है, ये चीज़ क्यों लगाई है, रीज़न आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे वहाँ पे। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो मुझे लगता है कि आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, बशर्ते कि अगर आपने कुछ पढ़ रखा होता है तो बेशक आपको समझ में आ सकता है, लेकिन आप जीरो से स्टार्ट हैं तो ये वीडियो मैं कह सकता हूँ कि हंड्रेड परसेंट आपके सर के ऊपर से जा रही होगी। अब यही सोच रहे होगे सर ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या है, ये पोसेसिव एडजेक्टिव क्या होते हैं, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको करवाई हैं। कम से कम बीस वीडियोस होंगी इंग्लिश ग्रामर की, जीरो से स्टार्ट करवाया था मैंने, तो जाकर वो वीडियोस देख लीजिए, प्लेलिस्ट मिल जाएगी इंग्लिश ग्रामर करके, तो वहाँ पर आप लोग सारी की सारी वीडियोस देखिए, बहुत अच्छे से चीज़ों को करवा रखा है मैंने। अच्छा, सेकंड सेंटेंस हो गया हमारे सामने, Rohan always blames others for his failures that is not liked by his friends. इसकी हिंदी क्या होती है कि रोहन जो है हमेशा ब्लेम करता रहता है दूसरों को अपनी गलतियों के लिए, और ये जो चीज़ है उसके दोस्तों को पसंद नहीं है। क्लियर हो गया यहाँ पे सेकंड सेंटेंस की हिंदी होगी। प्रॉब्लम है तीनों के अंदर, अब यहाँ पर तीनों के अंदर प्रॉब्लम है, एक बार ब्रेक करते हैं फिर उस प्रॉब्लम के ऊपर जाएंगे हम। यहाँ पर आते हैं थर्ड सेंटेंस के ऊपर। थर्ड सेंटेंस है Ajay sir breaks each sentences into parts of speech, that is the reason why I joined his online course. Okay, तो यहां पर वर्ब की बात करें, Ajay sir, Ajay sir breaks, breaks यहां पर क्या हो जाएगा आपके सामने, वर्ब हो जाएगी, और अजय सर यहां पर ये क्या हो जाएगा आपके सामने, सब्जेक्ट हो जाएगा।
अब ब्रेक क्या करते हैं, सेंटेंसेस करते हैं, तो सेंटेंसेस यहां पर क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। और ईच इसको क्वालिफाई करने वाला एक एडजेक्टिव है, डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव कहते हैं इसको, ये एडजेक्टिव हो जाएगा। इनटू प्रीपोजिशन है और पार्ट्स इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ओके, क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद उसके ऑब्जेक्ट आते हैं तो पार्ट्स इसका ऑब्जेक्ट बनेगा। ऑफ फिर से प्रीपोजिशन आ गई और स्पीच इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा। That relative pronoun है, इज यहाँ पर मेन वर्ब है, रीजन सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, the article है, वाई जो है वो कंजंक्शन है। क्लियर। आई एक और सब्जेक्ट आ गया यहाँ पर। ओके, जॉइंड एक और मेन वर्ब आ गई यहाँ पर। जॉइंड वर्ड कोर्स, कोर्स यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनेगा किसका, इस जॉइंड वर्ब का, ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा। ऑनलाइन इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव कह सकते हो, या फिर ऑनलाइन कोर्स, दोनों के दोनों आप क्या कर सकते हो, कंपाउंड नाउन के भी नाउन भी कह सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हीज इस कोर्स के ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा। ओके, तो ये आपके सामने तीनों के तीनों सेंटेंसेस मैंने ब्रेक कर दिए हैं। एक बार इस थर्ड की भी आपको हिंदी बता देता हूँ कि Ajay sir breaks each sentences into parts of speech, that is the reason why I join his online course. कि अजय सर जो क्या करते हैं, मेरा नाम ही अजय है, कि क्या करता हूँ मैं हर सेंटेंस को उसके पार्ट्स ऑफ स्पीच में तोड़ देता हूँ, जिसके कारण मैंने उनका कोर्स ज्वाइन किया है। तो ये इसकी हिंदी हो जाती है। अब आते हैं अपने विच के ऊपर कि अब तक आपने विच का यहाँ पर यूज नहीं देखा है, एक बार समझ लेते हैं। देखिए जितने भी अपने सामने जो Relative Pronoun आएंगे, जैसे हु आया, हुम आया और दैट आया, ये जितने भी Relative Pronoun आए इनका कहीं ना कहीं एक्सक्लूसिव यूज हो रहा है, स्पेसिफिक जगह इनका यूज हो रहा है। ऐसा तो नहीं है कि वो आया उसकी जगह हमने दैट लगा दिया, ऐसा तो नहीं कर सकते। या फिर होम आया उसकी जगह हमने दैट लगा दिया, दैट आया उसकी जगह हमने हु लगा दिया, ऐसा तो नहीं कर सकते ना। ये जो दोनों चीजें हैं हु होम, ये दोनों चीजें ह्यूमन बींग्स के लिए यूज की जाती हैं। दैट जो हमने देखा था, कोई स्पेशल किसी को अगर हमने स्पेशल बना दिया है, किसी को डेफिनेट कर दिया है, जैसे कि हमने देखा था कि the same, the few, the little, the only, the plus superlative degree, everything, both, none, अगर इनके बाद अगर कोई नाउन आ रहा है उसको रेफर करवाना है तो that relative pronoun use हो रहा था। तो इन सब के अपने अपने कुछ स्पेसिफिक यूज हैं, एक्सक्लूसिव यूज हो गए यहाँ पर इनके सामने। ऐसे ही विच का अपना एक यूज होता है। विच जो है वो एनिमल के लिए और थिंग्स के लिए तो आता ही आता है, उनको रेफर कराने के लिए आता ही है, लेकिन विच का एक और यूज है वो आप यहां पर पढ़ने वाले हो। जरा पहले सेंटेंस पे आते हैं। पहले सेंटेंस में आपके सामने जो बोला गया है, एक मिनट इसका कलर चेंज कर लेते हैं। ओके, पहले सेंटेंस में आपके सामने जो बोला गया है कि Aryans had horses in their army, that was the that was the reason for their victory over the people of Harappan civilization. ये जो आप दैट देख रहे हो, ये जिसको रेफर कर रहा है वो रीजन है, वो मेन रीजन है उनकी विक्ट्री का हड़प्पन सिविलाइजेशन के ऊपर। भाई ये जो रीजन है, ये मेन रीजन, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या करते हैं भैया, सब्जेक्ट को ही क्वालिफाई कर रहे होते हैं। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और सब्जेक्ट दोनों एक होते हैं। भाई मेन रीजन क्या है? मेन रीजन ये दैट है, और दैट जिसको रेफर करेगा वही एंटीसीडेंट होता है। ध्यान रखना, एंटीसीडेंट जो मैंने बोला ना, एंटीसीडेंट वो होता है जिसको Relative Pronoun रेफर कर रहा होता है। अब ये जो Relative Pronoun है, ये जिसको रेफर करेगा वो एंटीसीडेंट होगा। अब यहां पर मुझे एक चीज बताओ, ये मेन रीजन क्या है? मेन रीजन आर्मी है, या मेन रीजन there है, या मेन रीजन इन है, या हॉर्स है, या हेड है, या आर्यंस है? मेन रीजन क्या है? मेन रीजन आर्मी हो सकती है क्या? अरे आर्मी तो हड़प्पन सिविलाइजेशन, हड़प्पन के लोगों के पास भी थी, हड़प्पा लोगों के पास भी थी। क्या हॉर्सेस, क्या घोड़े हैं क्या? अरे घोड़े सर, घोड़े तो इनके पास भी हो सकते हैं, लेकिन ये फर्क होता है कि घोड़ा लड़ाई में काम आने वाला है या फिर अलग उसका यूजेज हो रहा है, तो वो हो गया। भाई मेन रीजन जो था, मेन रीजन ये था इनका कि हड़प्पा की जो आर्यंस जो थे उनकी आर्मी में घोड़े थे। ये जो पूरी बात है, ये जो पूरी बात है वो है मेन रीजन। अब ये पूरा का पूरा क्लोज जो है वो एंटीसीडेंट बनेगा, ये बनेगा पूरा का पूरा क्लोज एंटीसीडेंट। अब इस पूरे क्लोज को आपको रेफर कराना है, इस पूरे क्लोज को अगर रेफर कराना है तो इतनी ताकत जो है वो इस दैट के पास नहीं है। भाई ये कमजोर आदमी है, ये कहता भाई मैं इतनों को नहीं संभाल सकता, तो इतनों को नहीं संभाल सकता, तो इस दैट की जगह पर ही विच आएगा। यही होता है विच का एक्सक्लूसिव यूज। अगर एक पूरा का पूरा क्लोज एंटीसीडेंट है, उसको रेफर कराना है, तो वहां पर दैट नहीं, हु नहीं, होम नहीं, अकेला विच ही ऐसा है जिसके पास इतनी पावर है, इतनी कैपेसिटी है कि उसको रेफर करवा सकता है इस पूरे के पूरे क्लोज को। तो ये है विच का एक्सक्लूसिव यूज। आया समझ में क्या बोला मैंने? फिर से अगले सेंटेंस को समझते हैं, आपको वहां पर समझ में आएगा। देखिए जरा यहां पर क्या है, Rohan always blames other for his failures that is not liked by his friend. Rohan जो है वो ब्लेम करता रहता है दूसरों को अपनी गलतियों के लिए, ये जो चीज है वो पसंद नहीं है उसके दोस्तों को। भाई क्या चीज पसंद नहीं है, क्या लाइक नहीं किया जाता? भाई क्या लाइक नहीं किया जाता? इस दैट को लाइक नहीं किया जाता। और ये दैट किसको रेफर करेगा? उसी चीज को लाइक नहीं किया जाता। भाई बताओ ये दैट किसको रेफर कर रहा है? इस फेलियर को रेफर कर रहा है। क्या फेलियर पसंद नहीं करते क्या उसके दोस्त? क्या फोर पसंद नहीं करते, या अदर्स को पसंद नहीं करते, या ब्लेम्स को पसंद नहीं करते, या ऑलवेज को पसंद नहीं करते, या रोहन को पसंद नहीं करते?
भाई रोहन तो उनका दोस्त है, ऑब्वियसली उनको पसंद करेंगे। भाई पसंद क्या नहीं करते? भाई पसंद ये नहीं करते कि रोहन जो है वो अपनी गलतियों के लिए जो दूसरों को ब्लेम कर देता है ना, वो जो चीज है वो पसंद नहीं करते उसके दोस्त, और यही कारण है कि उसके दोस्तों को ये चीज पसंद नहीं आती। तो ये पूरे का पूरा क्लोज जो है वो इस ये पूरे के पूरे क्लोज को रेफर कर रहा है ये दैट। भाई फिर से इस दैट के पास ये बेचारा जो दैट है ये कहता है भाई मेरे में इतनी हिम्मत है नहीं, मेरे पास इतनी मैंने भैया पावर ले नहीं रखी कि मैं इस पूरे के पूरे क्लोज को आगे लेके चल जाऊं, तो भाई मेरे पास इतने दम नहीं है, तो मेरे जगह एक और चीज़ की यूज़ कर लो और उसका नाम है विच। तो आप एक काम करो विच का यूज़ करो, क्योंकि विच के पास ही इतनी क्षमता है कि वो इस पूरे क्लोज को रेफर कर सकता है। तो एंटीसीडेंट पूरा क्लोज है यहाँ पे। क्लियर हुआ? यहां पर भी नहीं आया तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अगले क्लोज पे आओ, अगला क्लोज बताएंगे आप लोगों को। अगले अगला क्लोज के अगले सेंटेंस पे आओ जरा। अगला सेंटेंस क्या कहता है? अगला सेंटेंस कहता है Ajay sir breaks each sentences into parts of speech, that is the reason why I joined his online course. भाई अजय सर क्या करते हैं, हर एक सेंटेंस को तोड़ देते हैं उसके पार्ट्स ऑफ स्पीच में, और यही कारण है कि मैंने उनका ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन किया है। अब यहाँ पर ये जो रीजन है ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, और जैसे मैंने बताया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और सब्जेक्ट क्या होते हैं भैया, एक ही होते हैं। ये जो Relative Pronoun है यहाँ पर सब्जेक्ट बन रहा है, ये सब्जेक्ट है, ये जो विच है यहाँ पर ये सब्जेक्ट है, ठीक है, क्योंकि इस वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए तो सब्जेक्ट जो Relative Pronoun होता है, देखिए ये मैं फिर से बता देता हूँ कि Relative Pronoun जो होता है ना वो दो काम करता है। एक तो आने वाले क्लोज के अंदर आने वाले क्लोज के अंदर या वो सब्जेक्ट बनेगा या फिर वो ऑब्जेक्ट बनेगा, एक तो ये काम है। साथ ही साथ दो क्लोज को जोड़ने के लिए वो कंजंक्शन का भी काम कर रहा होता है। एक देखिए ये रहा एक क्लोज और ये दैट के यहाँ पर यहाँ पर एक क्लोज खत्म होता है और इसके बाद एक और क्लोज स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर जो है इस क्लोज को जोड़ने की इसका दायित्व जो है इस दैट के, यानी फिर कहें इस विच, इस Relative Pronoun के पास ही है। तो Relative Pronoun दो दो काम कर रहा होता है कि भाई आने वाले अगले क्लोज के लिए वो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनेगा और साथ ही साथ दो दो क्लोज के जोड़ने के लिए कंजंक्शन का भी काम करेगा। और ये जब हमने Relative Pronoun स्टार्ट किया था वहां पर इस कॉन्सेप्ट को मैंने समझाया भी था। अब यहां पर अगर फिर से वो चीजें मैं समझाने बैठूंगा तो वीडियो भाई साहब अंत ही नहीं होगा इसका, भाई इतनी लंबी चली जाएगी और फिर दिक्कत आ जाती है, बच्चे बोर होने लगते हैं कि इतनी इतनी लेंथी वीडियो। तो मुझे भी थोड़ा बहुत आप समझिए, एक साथ इतना कुछ मैं नहीं बता सकता एक ही वीडियो के अंदर, तो पिछली वाली वीडियो जरूर देखें इन चीज़ों को समझने के लिए। तो यहाँ पर विच जो है सब्जेक्ट है और यहाँ पर जो विच जो है ये भी सब्जेक्ट है। Which object भी हो सकता है, नो डाउट, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, वो डिपेंड करता है कि अगले क्लोज में आपको बनाना क्या है। यहाँ पे सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट थी इसलिए विच जो है यहाँ पर सब्जेक्ट बना। ओके, आओ जरा यहां पर इस पे आते हैं। देखिए ये जो दैट है, ये रीजन जो है इस दैट को एक तरीके से कॉम्प्लीमेंट कर रहा है इसको, तो ये रीजन और दैट क्या है, सेम है। भाई क्या रीजन है कि तुमने जो है या फिर मैंने जो है ज्वाइन किया अजय सर का बैच, कोई तो रीजन होगा। ये दैट है रीजन, और ये दैट जिसको रेफर करेगा वही रीजन होगा। दैट किसको रेफर कर रहा है भाई, that speech को रेफर कर रहा है क्या? क्या स्पीच है क्या रीजन, क्या जो मैंने ज्वाइन कर लिया उनका ऑनलाइन कोर्स, या फिर पार्ट्स हैं या सेंटेंसेस हैं या ईच है या ब्रेक्स है या अजय सर है। अजय सर ही रीजन हो गए, इनको इतना ज़्यादा पसंद कर लिया कि मैंने ज्वाइन कर लिया। भाई क्या रीज़न है सर? रीज़न है कि अजय सर सेंटेंस को ब्रेक कर देते हैं उनके पार्ट्स ऑफ स्पीच में। ये जो पूरी बात है, ये जो पूरी बात है, ये रीज़न है। तो ये पूरी रीज़न है, इस पूरी बात को मुझे रेफर कराना है। और जैसे कहा कि इस पूरी बात को रेफर कराना है तो इस बेचारे दैट का इतना दम निकल जाएगा यार, और इस दैट का दम निकल जाएगा तो भाई दैट के पास इतनी पावर नहीं है, तो पावर वाले बंदे को बुलाना पड़ेगा। तो पावर वाला जो बंदा आएगा तो वो है विच। तो विच आएगा यहाँ पर, इस पूरे के पूरे क्लोज को रेफर कराना था, तो यहाँ पर ये विच जो है वो सब्जेक्ट है, इतना ध्यान रखना। इस रीजन के लिए या फिर इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट हो जाएगा और ये रीजन इसको क्वालिफाई कर रहा होगा, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया। क्लियर यहाँ पे? तो ये हो गया आपके सामने विच का एक स्पेसिफिक यूज की विच का यूज कहाँ करते हैं। अब आते हैं दोबारा से एक बार इसकी डेफिनेशन के ऊपर। अब देखो जरा क्या लिखा था, अगर एक पूरे के पूरे क्लोज को रेफर कराने के लिए अगर Relative Pronoun लिखना हो तो क्या यूज होगा, which use होगा। ओके, फिर से दूसरी डेफिनेशन देखो, यदि एक Relative Pronoun का एंटीसीडेंट एक क्लोज हो तो फिर which relative pronoun use होगा। यहां यूज लिखना भूल गया मैं। ओके, अब यहां पर बात करें कि एंटीसीडेंट क्या होता है। भाई एंटीसीडेंट अब समझ में आ जाएगा। एंटीसीडेंट एंटीसीडेंट वह नाउन या प्रोनाउन या क्लोज होता है जिसको रेफर किया जाता है एक Relative Pronoun के द्वारा। ओके, तो ये हो गया आपके सामने विच का पूरा यूज। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब आगे चलते हैं हम, अब बात करेंगे Relative Pronoun what की। अभी देखिए जैसे विच का हमने यूज देख लिया कि विच का यूज क्या देखा भाई, विच जो है पूरे के पूरे एक क्लोज को रेफर करवाना हो तो वहां पर विच आएगा। दैट का भी यूज हमने पिछली वीडियोस के अंदर देखा है, हु हुम का भी यूज हमने पिछली वीडियोस के अंदर देखा है। ऐसे ही ये जो व्हाट जो महाशय हैं इनका भी एक स्पेशल यूज है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट या खतरनाक इंसान है ये व्हाट, इसको हमें समझना है। अब इसको समझना है तो एक चीज आपको देखनी पड़ेगी, जो व्हाट है वो कहता है भैया मुझे एंटीसीडेंट नहीं है, एंटीसीडेंट नहीं चाहिए होता है। भाई इसका मतलब ये हुआ अगर सेंटेंस में आपको एंटीसीडेंट मिले ही ना तो वहां आएगा दैट।
अभी मुझे लगता है कि आपको ये बात समझ में नहीं आई होगी, फिर से एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं और फिर देखिए आपको समझ में आती ही नहीं आती। आपके सामने चार सेंटेंसेस हैं, इन चार सेंटेंसेस को देखिए। लिखा हुआ है I could not understand the topic he taught yesterday. देखिए जो what relative pronoun होता है इसको, इसकी हिंदी होती है जो, ठीक है, इसको ऐसे समझ लो, इसकी हिंदी होती है जो, हिंदी से भी करवा देंगे आपको, ठीक है। अब यहां पर आपके सामने सेंटेंस लिखा हुआ I could not understand the topic dash he taught yesterday. यहां पर एक बार इसको ब्रेक कर लेते हैं। जो कुड हो गया ये हेल्पिंग वर्ब हो गया, मोडाल्स होते हैं ना, can, could, may, might, shall, should, ये सारे जो होते हैं मोडाल्स होते हैं। तो यहां पर ये मोडाल्स हो गया। अंडरस्टैंड यहां पर वर्ब हो गया, क्योंकि आपको पता है वर्ब की बेस फॉर्म कहेंगे इसको। वर्ब की बेस फॉर्म क्यों? क्योंकि मोडाल्स होते हैं वो हमेशा अपने बाद वर्ब की बेस फॉर्म लेते हैं। और नोट जो है वो इस वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, और एक ऐसा वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई कर दे उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं एडवर्ब। तो ये होगी हमारे सामने adverb. I could not understand, I could not understand what, क्या समझ में नहीं आया। I could not understand the topic, topic जो है यहां पर जो है ऑब्जेक्ट है, the article है। ही जो है सब्जेक्ट हो गया, आई यहां पर फिर से सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट नंबर वन लिख देता हूं, ये वन हो गया, ये एक सब्जेक्ट हो गया, सब्जेक्ट नंबर दो हो गया। ये टोट जो है यहां पर मेन वर्ब है। यस्टरडे जो है इस टोट को क्वालिफाई करने वाला एक टाइम बताने वाली एक एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ टाइम कहेंगे इसको, ठीक है। अब यहां पर जो है ये सेंटेंस हो गया हमारे सामने ब्रेक। अब बात करें कि तीन चीजें मैं आप लोगों को देता हूं, which, that और what. इनमें से अगर हमें कुछ भरना हो, चलिए हु और हुम भी दे देते हैं। इन तीन इन पांच चीजों को देख लेते हैं कि यहां पर क्या आएगा। अब यहां पर हु हुम से आते हैं, क्या यहां पर हु हुम आ सकते हैं? देखिए हु हुम नहीं आ सकता, क्योंकि हु हुम जो होते हैं वो इंसानों के लिए आते हैं, वो इंसानों को, ह्यूमन बींग्स को रेफर कराना हो तो वो आते हैं। तो यहाँ पर तो टॉपिक है, टॉपिक एक नॉन लिविंग थिंग है, तो इसलिए इन दोनों का पत्ता हो जाता है साफ। हु हुम तो वैसे कट के, तो बचे क्या अपने पास? एक तो विच बचा, एक दैट बचा और एक व्हाट बचा। इनको और देख लेते हैं। व्हाट आएगा क्या? देखिए व्हाट जो है, एक मिनट आपको यहां पर ये वाला सेंटेंस और कराता हूं, फिर समझ में आएगा कि व्हाट आएगा कि नहीं आएगा। ये समझो जरा। I could not, वही ऊपर वाला है सेम टू सेम, बस एक छोटा सा जो डिफरेंस मैंने करके दिया है कि बस इसमें एक वर्ड मैंने हटा दिया है। ये देखिए, ये मेन वर्ब होगी, ये मेन वर्ब होगी, वर्ब की बेस फॉर्म तो है ही, वह मेन वर्ब है ये। The topic यानी वो जो टॉपिक है वो मैंने हटा दिया, वही सेम जो चीज है वो ऊपर वाली ऊपर वाली मैंने सेम रख दी, बस एक टॉपिक जो है वो मैंने यहां से हटा दिया है। क्लियर? अब आपको व्हाट का मतलब समझ में आ जाएगा कि व्हाट कहाँ आने वाला है। यहां पर देखिए क्या व्हाट आएगा? अरे यहां पर the topic, इस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिला हुआ है और यहां पर एक तरीके से एंटीसीडेंट बनने के लिए कोई चीज तो बैठी है, ये टॉपिक बैठा है। तो यहां पर जो है एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि which या फिर कहें दैट, ये दोनों लगा सकते हैं, क्योंकि ये इन जो विच और दैट है जिसको रेफर करेंगे, जिस भी चीज को रेफर करेंगे, यानी जो एंटीसीडेंट बनेगा वो तो आके बैठा है ना, ये टॉपिक बैठा है यहाँ पे, तो यहाँ पर ये विच और ये दैट ये दोनों इसको रेफर कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर बेस्ट तरीका रहेगा आप दैट को प्रेफर कर लो। देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि दैट ही बिल्कुल सही है, दोनों ही सही हैं, लेकिन कभी रेफर करने की बात आए तो दैट को रेफर करो, अपने प्रायोरिटी that भाई साहब को दे दो। एक तो ये चीज होगी। लेकिन यहां पर देखो जरा, I could not understand, अब यहां पर वो टॉपिक गायब है, मुझे वो समझ में नहीं आया। I could not understand, मुझे वो समझ में नहीं आया। भाई क्या समझ में नहीं आया? कोई चीज होगी वो चीज समझ में नहीं आई। तो यहां पर अगर विच और दैट लगाएंगे तो ये कहेंगे कि भाई वो हमें ऑब्जेक्ट तो ला के दो ना जिसको हमें रेफर करना हो। यहां पर तो वर्ब है, वर्ब को तो हम रेफर नहीं कर सकते भाई, एंटीसीडेंट नाउन और प्रोनाउन बनेंगे यहाँ पर, तो वो तो बन नहीं रहे यहाँ पर, वो तो है नहीं, तो इसलिए ये उसको रेफर नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो है व्हाट आएगा। अब ये जो व्हाट है यही कहता है कि I could not understand what he taught yesterday, मैं समझ भी नहीं पाया जो उसने कल समझाया था, जो उसने कल समझाया था। तो ये हो गया हमारे सामने व्हाट का एक्सक्लूसिव यूज। जो अगर इसके पीछे कोई एंटीसीडेंट नहीं मिलता तो व्हाट लगा देंगे, अगर एंटीसीडेंट है तो हमें देखना है कि वहां पर कोई चीज है, कोई ह्यूमन बीइंग है, तो वहां पर हम हु हुम which that के हिसाब से वहां पर यूज कर लेंगे। यहाँ पर कोई टॉपिक कोई चीज थी इसलिए which that आ गया, इसलिए हु हुम वहां से लीग से बाहर हो गए थे। अगला सेंटेंस देखो जरा, अगला सेंटेंस कह रहा है आई जो है सब्जेक्ट हो जाएगा, don't know, I don't know, यहाँ पर जो है ये हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा, not adverb of negation हो जाएगा, नो जो है यहाँ पर एक तरीके से मेन वर्ब हो जाएगा, शी जो है वो सब्जेक्ट नंबर दो हो जाएगा, सैड मेन वर्ब हो जाएगा, अबाउट प्रीपोजिशन हो जाएगी, और पेरेंट्स इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, यूअर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा। क्लियर यहाँ पे? अच्छा, यहाँ पर एक छोटी सी चीज और रह गई, ये यहाँ पर तो हो गई, ये सब्जेक्ट बन गया, ये Relative Pronoun तो बन गए यहाँ पर। अच्छा, काम क्या कर रहे हैं Relative Pronoun? ऑब्वियसली प्रोनाउन का कुछ ना कुछ तो काम देना पड़ेगा ना। प्रोनाउन ये कर रहे हैं कि भैया जो टोट वर्ब है इनका ऑब्जेक्ट बन रहे हैं, ये दैट और विच जो है यहाँ पर इस टोट वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेंगे यहाँ पर। सेम यहाँ पर ये जो व्हाट है ये क्या कर रहा है, इस टोट वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा यहाँ पर, ये ऑब्जेक्ट बनेगा। ये Relative Pronoun तो है ही, साथ में साथ में ये ऑब्जेक्ट भी बनेगा। Relative Pronoun यार ऑब्वियसली प्रोनाउन आया है, प्रोनाउन का कुछ ना कुछ तो काम देना, या तो उसे सब्जेक्ट बनाए या तो उसे ऑब्जेक्ट बनाए। सब्जेक्ट इसलिए नहीं बना सकते क्योंकि यहाँ पर इस अगले क्लोज में ही जो है सब्जेक्ट बन के बैठा है, ऑब्जेक्ट नहीं है इसलिए ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा हमें।
ओके, तो यहां पर आ जाओ जरा। I don't know, I don't know मुझे नहीं पता। She said about she said about your parents. अब यहां पर आओ, विच या दैट लगा सकते हैं क्या? अरे विच और दैट लगाएंगे तो कुछ ना कुछ चीज हमें चाहिए होगी। अगले सेंटेंस में देखो, आई जो है सब्जेक्ट हो जाएगी, डोंट जो है हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी, नो जो है वो मेन वर्ब हो जाएगी, नोट ये जो है वो एडवर्ब हो जाएगी, ध्यान रखना। I don't know, I don't know what exact statement, statement जो है यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो जाएगी, एग्जैक्ट इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो जाएगा यहाँ पर। शी जो है सब्जेक्ट नंबर दो हो जाएगी, शैड जो है वो मेन वर्ब नंबर दो हो जाएगी, अबाउट फिर से प्रीपोजिशन है, और पेरेंट जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, और यूअर इसको क्वालिफाई करने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो, अब इन दोनों सेंटेंसेस समझ में आ जाएगा कि आपको कहाँ क्या लगाना है, कहाँ व्हाट आएगा, कहाँ विच आएगा, कहाँ दैट आएगा, कहाँ हु आएगा, कहाँ हुम आएगा। इस वाले सेंटेंस में आओ, एग्जैक्ट स्टेटमेंट, तो इस एग्जैक्ट स्टेटमेंट में क्या हु हुम आ जाएगा? नहीं भाई, हुम जो है वो एक तरीके से किसी ह्यूमन बीइंग को क्वालिफाई करवाने के लिए आता है, तो हु हुम तो वैसे ही लीग से बाहर हो जाते हैं। यहाँ पर बचे क्या, विच और दैट और what. Which और दैट आएंगे, व्हाट क्यों नहीं आएगा? क्योंकि भैया यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट आके बैठा है जो एक एंटीसीडेंट का काम कर सकता है, तो एंटीसीडेंट का काम कर सकता है, तो यहाँ पर आप विच या फिर दैट दोनों को ही रेफर कर सकते हैं, और भैया प्रायोरिटी दे दो अपने दैट भाई साहब को। लेकिन यहां पर क्या आएगा, यहां पर तो कोई ऑब्जेक्ट नहीं बैठा ना जिसको आप एंटीसीडेंट के तौर पे यूज कर सकें, तो यहां पर आ जाएगा व्हाट. अब यहां पर जो व्हाट है, ये विच और दैट है, ये क्या बने हैं? ये है तो Relative Pronoun, लेकिन इनका काम क्या है? यहाँ पर Relative Pronoun है, काम ये है कि इस सैड वर्ब का ये बन के बैठा है ऑब्जेक्ट, और यहाँ पर ये सैड वर्ब का ऑब्जेक्ट बन के बैठे हैं दोनों के दोनों। दोनों में से कोई एक लगाना है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि दोनों के दोनों बन के बैठे हैं, दोनों में से एक लगाना है और वो बनेंगे ऑब्जेक्ट ही। क्लियर? तो ये हो गया आपके सामने व्हाट का एक्सक्लूसिव यूज कि भाई इसका स्पेसिफिक यूज क्या है। भाई हमने विच पढ़ लिया कि विच का कहाँ यूज करते हैं, पूरे के पूरे क्लोज को अगर रेफर कराना हो तो which use करेंगे, व्हाट कहाँ लगाएंगे, अगर एंटीसीडेंट ही ना हो तो वहां पर व्हाट लगाएंगे। अब एक कॉन्सेप्ट और समझाना है मुझे आप लोगों को, और वो कॉन्सेप्ट है, यानी कह सकते हैं कि इस वीडियो की या आज के लेक्चर की वो जान है, और वो जो जान है वो है मोर कॉन्सेप्ट अबाउट that. इस दैट को मुझे आप लोगों को समझाना है, और इस दैट को समझाने से पहले कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूं कि दैट ना बहुत भैया एक बहरूपिया इंसान है, बहुत सारे रूप हैं इस इंसान के। देखिए जरा, ये जो दैट है ना, ये दैट काफ़ी सारे काम कर रहा होता है। देखो जरा कैसे, ये दैट भाई साहब जो है भाई ये एडजेक्टिव भी है, ये एडजेक्टिव भी बन जाता है, ये जो है वो प्रोनाउन भी बन जाता है, और ये जो है वो कंजंक्शन भी बन जाता है। देखिए तीन तीन रूप ले रखे हैं भाई साहब ने, मूवीज में काम करना चाहिए, बहरूपिया है पूरा। तो दैट जो है वो तीन तीन रूप ले ले सकता है। अब तीन तीन रूप तो ले ही सकता है, साथ ही साथ एक और गड़बड़ है, वो Relative Pronoun में दो काम और कर रहा होता है। एक तो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होता है और एक जो हम पढ़ते आ रहे हैं एक Relative Pronoun होता है। भाई साहब देख रहे हो, इसके तो रूप ही खत्म नहीं हो रहे। तो दैट जो है वो एडजेक्टिव भी बन रहा है, प्रोनाउन भी बन रहा है, और प्रोनाउन के अंदर वो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भी और रिलेटिव प्रोनाउन भी है, और साथ ही साथ वो that conjunction भी है। इस दैट को हमें समझना है और इस दैट को समझने के बाद एक कॉन्सेप्ट मुझे आप लोगों को करवाना है कि भैया that versus what, ये जो चीज है ना, देखिए अभी मैंने आप लोगों को जो व्हाट करवाया वो बच्चों की चीज थी। आपने देखा पीछे कोई एंटीसीडेंट नहीं है, आपने फट दनी से व्हाट लगा दिया। एंटीसीडेंट है तो देखा कि विच है, दैट है या वू है या हुम है, उसके हिसाब से आपने इन दोनों को लगा, इन चारों को लगा दिया। लेकिन इतना ईजी कोई पूछेगा थोड़ा ना। हाँ, अगर एग्जाम में आ गया तो काफी अच्छी बात है, लेकिन पूछा जाएगा यहाँ से that versus what में। और ये दैट जो है, दैट काफी सारे रूप लेके बैठा है, इसलिए बच्चे को कंफ्यूजन होती है यहाँ पर कि भैया दैट कब कहाँ कंजंक्शन बना, कब कहाँ पे प्रोनाउन बना, कब कहाँ पे एडजेक्टिव बना, और कब प्रोनाउन में वो कब डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन बना और कब कहाँ पर Relative Pronoun बना। पहले तो ये वाला कॉन्सेप्ट हम समझ लेते हैं अच्छे से, फिर हम इसके ऊपर चलेंगे कि that versus what, इसको हम करेंगे। क्लियर? एक बार इसको रफ कर देते हैं और यहां पर समझते हैं। अब आइए जरा, आपके सामने ये चार सेंटेंसेस हैं और इन चार सेंटेंसेस के थ्रू मैं आप लोगों को इस दैट भाई साहब के रूप बता दूंगा। यहाँ पर लिख देता हूं कि दैट जो है वो कितने रूप लेके बैठा है। दैट जो है यहाँ पर तीन रूप लेके बैठा है ना, एक एडजेक्टिव हो गया, एक कंजंक्शन हो गया और एक प्रोनाउन हो गया। और इस प्रोनाउन के अंदर भी ये भाई साहब जो है वो दो रूप लेके बैठे हैं, एक डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है और एक Relative Pronoun है। तो ये दोनों चीजें हमें और समझनी है। ओके, अब साथ ही साथ आगे बढ़ने से पहले कुछ चीजें मैं आपको करा देता हूं कि देखिए, जब दैट जो है वो कंजंक्शन होता है, दैट जो है जब कंजंक्शन होता है तो दैट की हिंदी होती है की, और दैट जब Relative Pronoun होता है, that pronoun में भी जो Relative Pronoun होता है उसकी हिंदी होती है, थोड़ा सा कलर बदल के लिख देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि दैट जब Relative Pronoun होता है, दैट जब Relative Pronoun होता है तो इसकी हिंदी होती है जो, जैसा, जिसको, इसकी हिंदी हो जाती है ये।
तो हिंदी से बहुत ज़्यादा अच्छे से करेंगे इस चीज़ को कि आपको बहुत बढ़िया तरीके से ये चीज़ें याद हो पाएँ। फिर से देखिए, दैट जो होता है वो कंजंक्शन होता है, कंजंक्शन होता है तब इसकी हिंदी क्या होती है, की होती है। और दैट जब रिलेटिव जो Pronoun होता है, Pronoun में भी Relative Pronoun होता है, तो इसकी हिंदी क्या होती है, जो जैसा होती है। अब ये चीज़ें क्यों करा रहा हूँ कि एक कॉन्सेप्ट मुझे आप लोगों को समझाना है। वो कॉन्सेप्ट है ये कि Relative Pronoun एडजेक्टिवल क्लोज बनाते हैं, Relative Pronoun एडजेक्टिवल क्लोज बनाते हैं, और that noun clause बनाता है जब वह कंजंक्शन होता है। फिर यहां पर देखिए who, whom, which, that, ये जो Relative Pronoun होते हैं तो ये बनाते हैं एडजेक्टिव क्लोज। यहां पर ये जो दैट है ना, ये देखिए that adjective clause भी बना रहा है और that noun clause भी बना रहा है, लेकिन फर्क क्या है, that noun clause तब बनाएगा जब वो कंजंक्शन होगा और that adjectival clause तब बनाएगा जब ये Relative Pronoun होगा। मैं क्यों बता रहा हूं, देखिए जरा, who, whom, which, that ये एडजेक्टिवल क्लोज बनाते हैं, लेकिन what इकलौता एक ऐसा Relative Pronoun है जो नाउन क्लोज बनाता है। अब ये देखिए जरा, दैट भी नाउन क्लोज बना रहा है और what भी नाउन क्लोज बना रहा है, ठीक है। अब बच्चे को ये कंफ्यूजन हो जाती है कि सर that जो है आपने कहा था ये Relative Pronoun एडजेक्टिवल क्लोज बनाते हैं, तो यहां पर that noun clause कैसे बना रहा है? तो that noun clause तब बनाता है जब वो कंजंक्शन होती है। और इसी चीज को आपको समझाना है मुझे कि कब यहां कंजंक्शन होगी, कब किसी सेंटेंस का मीनिंग यहां पर आप कैसे निकालेंगे। आपने कभी कभी सेंटेंस में दो बार that that लिखा हुआ देखा होगा, तो यहां पर दैट जो है इनका फंक्शन अलग अलग होते हैं, और ये जो चीज है आप यहां पर समझ पाओगे। तो चलिए जरा यहां पर आते हैं, I liked that car, इस सेंटेंस को करते हैं और फिर ये चीजें समझ में आएंगी आपको। क्लियर? तो देखो जरा, I liked that car, इस सेंटेंस को ब्रेक कर लेते हैं। लाइक्ड यहां पर क्या हो जाएगी, वर्ब हो जाएगी, मेन वर्ब हो जाएगी। आई क्या हो जाएगा यहाँ पे, सब्जेक्ट हो जाएगा। I liked, क्या लाइक करते हो भैया, कार करते हो, तो कार यहाँ पर क्या हो जाएगी, ऑब्जेक्ट हो जाएगी। भाई कौन सी कार, that car. तो दैट एक, ये कार क्या एक नाउन है, और नाउन को क्वालिफाई करने के लिए कोई शब्द आए तो उसको क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। और एडजेक्टिव में ये है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। तो देखो जरा, ये दैट यहां पर एडजेक्टिव बन गया। आगे देखो जरा, the quality of, अरे this pen आना था यहां पर, the quality of this pen, the quality of this pen था यहां पर, ठीक है। The quality of this pen, of यहां पे प्रीपोजिशन है, पेन यहां पर प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, दिस इसको क्वालिफाई करने वाला या फिर कहें इसके ऊपर इशारा करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, is main verb है, बेटर एडजेक्टिव है, then conjunction है, that of that one, of preposition है और वन इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है।
क्वालिटी यहाँ पे सब्जेक्ट है और द जो है वो आर्टिकल है। अब यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन जो है यहाँ पर आ जाता है इस दैट के ऊपर कि ये दैट क्या है और ये वाला दैट क्या है। ये देखो जरा, ये वाला जो दैट है, हमने ये कॉन्सेप्ट किया था ना, याद हो तो डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव पे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जब हम कर रहे थे, the air of कर रहे थे ना, the air of Delhi is more polluted than that of Mumbai, ये चीज हमने की थी, याद हो तो। तो ये वाला कॉन्सेप्ट आता है हमारे Relative Pronoun डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन से। ये जो दैट है इस क्वालिटी को रेफर कर रहा है। भाई ये जो क्वालिटी है, क्वालिटी क्वालिटी दो बार ना लिखकर उस नाउन की रिपीटिशन रोकने के लिए हमें एक प्रोनाउन की जरूरत थी और उस रिपीटिशन को रोक सकता था ये दैट, क्योंकि डेमोन्स्ट्रेट डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, इशारा कर रहा है, तो इशारा करने की पावर इस दैट के पास है। तो यहां पर ये जो है वो प्रोनाउन है, प्रोनाउन है, प्रोनाउन में भी कौन सा है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है, ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। और यहां पर ये दैट क्या है, ये दैट जो है वो इसके ऊपर इशारा करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। क्लियर? ये वन क्या है, वन एक प्रोनाउन है, इस पेन की रिपीटेशन रोक रहा है। दैट की ये क्वालिटी की रिपीटेशन रोकनी थी तो दैट लगा दिया, पेन की रिपीटेशन रोकनी थी तो यहां पर वन आ गया हमारे सामने। ओके, तो यहां पर इस सेंटेंस में हमने क्या देखा, ऊपर वाले में तो हमने देखा कि एडजेक्टिव, यहां पर प्रोनाउन, प्रोनाउन में भी कौन सा रिलेटिव डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, और यहां पर एडजेक्टिव भी डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, ये चीज हमने देख ली। अगले सेंटेंस में देखो, she said that Rohan had sent that romantic letters. तो यहां पर अगर मैं बात करूं वर्ब की, तो वर्ब होगी यहां पे सैड, मेन वर्ब है, और सैड एक ऐसी वर्ब है जो ट्रांजिटिव है। ट्रांजिटिव का मतलब आपको पता है ना कि जो वर्ब अपने लिए हंड्रेड परसेंट ऑब्जेक्ट लेगी ही लेगी। तो यहां पर इस सैड वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए है। अभी देखो जरा, शी यहां पर क्या हो जाएगी, सब्जेक्ट हो जाएगा। अब यहां पर रोहन क्या है, रोहन यहां पे सब्जेक्ट नंबर दो है, ये वन हो गया ना, सब्जेक्ट नंबर दो है। हैड यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, सेंट यहाँ पे मेन वर्ब है, सेंट वर्ड लेटर्स, लेटर्स यहाँ पर क्या बनेंगे, ऑब्जेक्ट बनेंगे। भाई कैसे लेटर, रोमांटिक, भैया प्यार भरे, तो रोमांटिक यहाँ पर क्या बन जाएंगे, एडजेक्टिव बन जाएंगे। दैट क्या कर रहा है, दैट इस लेटर के ऊपर इशारा कर रहा है, भैया वो वाले लेटर भेजे थे उसने, तो दैट यहाँ पर क्या बन जाएगा, दैट बन जाएगा यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। तो ये चीज होगी। अब अकेला बेचारा ये दैट रह गया, अब ये दैट रह गया तो एक चीज बताओ मुझे, ये तो दैट है, क्या यहाँ पर Relative Pronoun that होगा क्या? भाई अगर Relative Pronoun that होगा तो अगले क्लोज में आने के लिए वो किसी ना किसी नाउन या प्रोनाउन के ये कह सकते हैं कि ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट का काम करेगा अगले क्लोज में। भैया अगले क्लोज में सब्जेक्ट बन के बैठा ही है, ऑब्जेक्ट बन के बैठा ही हुआ है, तो इसको कहाँ से तुम सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का काम पकड़ा दोगे भाई?
तो यहां हो गया आपके सामने ये that conjunction, ये हो गया यहां पे आपके सामने that conjunction. Okay, अब इसकी हिंदी करके देखो जरा। She said, उसने कहा था कि रोहन ने भेजे थे वो रोमांटिक लेटर। भाई यहां पर ये की की हमें एक जरूरत थी। अब यहां पर देख लो, इसको जो लिख के देख लो, रोहन ने, she said, उसने कहा था जो रोहन ने भेजे थे रोमांटिक लेटर। भैया जो से तो बन ही नहीं रहा। एक तो ये रीजन हो गया, हिंदी से करके देख लिया हमने। एक हमने लॉजिकल भी देख लिया कि भैया दैट जो है अगर आप इसे Relative Pronoun बनाओगे, देखिए अकेला कंजंक्शन आता है वो जोड़ने का काम करता है, उसको कोई ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनने का मतलब नहीं होता। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बनने की पावर जो है, या फिर कहें उन किनको ये ड्यूटी दे रखी है, एक तो नाउन को और नाउन के भाई प्रोनाउन को, इनको ड्यूटी दे रखी है नाउन और प्रोनाउन को ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनने की। ये तो भैया बेचारा कंजंक्शन है, कंजंक्शन कहाँ से बनेगा किसी आगे चल के नाउन या प्रोनाउन। तो हमें सिंपल एक कंजंक्शन की जरूरत थी, वो आ गई। एक तो मीनिंग से देख लिया की था वो सही लग रहा था इसलिए लगा दिया हमने। दूसरा ये आगे हमें ना तो ऑब्जेक्ट की जरूरत थी ना सब्जेक्ट की जरूरत थी, इसलिए that conjunction बनेगा यहाँ पे। ओके, अगला सेंटेंस आओ जरा। अगला सेंटेंस है कि Radhika is the only girl that has passed the exam. तो इज यहां पर हेल्पिंग वर्ब हो गई, ओनली इसको क्वालिफाई करने वाली एक एडजेक्टिव है, गर्ल यहां पर आपको पता है एक नाउन है, यहां पर ये क्या बनेगा, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। राधिका क्या है यहाँ पे सब्जेक्ट है। That has passed the exam, passed यहाँ पे मेन वर्ब है, पास्ड what exam, exam यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, the article है, हैज यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, हैज पास्ड। भाई इस वर्ब को अपने लिए सब्जेक्ट चाहिए था, तो जब सब्जेक्ट चाहिए तो ये भाई साहब इसके पास ही तो जाएंगे, दैट के पास। अब दैट यहाँ पे कंजंक्शन बनने से रही। डेमोन्स्ट्रेटिव यहाँ पर प्रोनाउन बोलेंगे तो डेमोन्स्ट्रेट प्रोनाउन, अगर आप कहें कि डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन क्यों नहीं बना रहे, भैया इशारा किसके करवा रहे हो, इशारा नहीं करवा रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे आपको रेफर करवाना है, पर रेफर क्यों करवाना है देखो जरा। अभी यहाँ पर जो है ये बनेगी Relative Pronoun. अभी समझो ये रेफर का पंगा क्या है। देखो Radhika is the only girl, भाई हम बात कर रहे हैं एक लड़की की, किसकी, राधिका की। भाई क्या है राधिका में कि वो इकलौती ऐसी लड़की है जिसने पास कर लिया। भाई इस गर्ल के बारे में तुम्हें कुछ बताना ही नहीं बताना। ये आगे का जो क्लोज है देखो जरा, ये जो आगे का जो क्लोज है दैट से लेकर दैट से लेकर ये ये वाली जो चीज है यहां तक, ये जो दैट से लेकर आगे का जो क्लोज है, मैं कह सकता हूं कि ये इस गर्ल के लिए आया हुआ है कि नहीं आया हुआ। भाई राधिका इकलौती ऐसी लड़की है जिसने पास किया था वो एग्जाम। भाई ये जो गर्ल के बारे में पूरा का पूरा क्लोज बता रहा है, इस गर्ल के बारे में बता रहा है, और गर्ल क्या एक नाउन है, और नाउन के बारे में कोई वर्ड बता दे तो उसे एडजेक्टिव कहते हैं, और बहुत सारे वर्ड्स मिलके बारे में एक नाउन के बारे में बता दें तो उसे एडजेक्टिवल क्लोज कहते हैं। तो ये पूरा का पूरा क्लोज है। देखो जरा, ये जो दैट है यहाँ पर इस गर्ल के लिए क्वालिफाई करने के लिए एक एडजेक्टिवल क्लोज बना रहा है। अब यहाँ पर कंजंक्शन क्यों नहीं आ सकती, क्योंकि इस वर्ब के लिए हमें क्या चाहिए था, सब्जेक्ट चाहिए था, इसलिए कंजंक्शन नहीं आई। अब बात ये बोली कि सर Relative Pronoun डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun क्यों क्यों नहीं आ सकता? भाई हमें किसी के लिए इशारा नहीं करना, हमें किसी के ऊपर इशारा नहीं करना। हमें एक तो देखिए, अगर एक तो डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun लगाएंगे तो डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun सिर्फ और सिर्फ इशारा करने के काम आ रहा होता है। डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun तो एक तरीके से इशारा करने के काम आता है, तो वो यहाँ पर करवाना नहीं, हमें डेमोन्स्ट्रेट किसी को करवाना नहीं। दूसरी चीज, यहाँ पर दो क्लोज हैं, दो क्लोज कौन कौन से हैं जरा देखो, राधिका से लेकर ये गर्ल तक एक क्लोज वन हो गया, दैट से लेकर ये वाली जो चीज है ये क्लोज दो हो गया। इन दो क्लोज को जोड़ने के लिए हमें कंजंक्शन चाहिए होती है, तो वो रिलेट डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun के पास पावर नहीं है कि वो कंजंक्शन का भी काम करे। तो एक ये रीजन, भाई Relative Pronoun के पास ही इतनी क्षमता होती है कि वो कंजंक्शन कंजंक्शन का भी काम कर दे और आने वाले किसी क्लोज के लिए वो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट वो भी बन जाए। और यहाँ पर ये सब्जेक्ट बना हुआ है इस पास वर्ब का, तो एक तो ये रीजन हो गया। अब यहाँ पर ऊपर वाले में देखो जरा, she said, भाई क्या कहा उसने, क्या कहा? ये एक सैड जो है वो एक ट्रांजिटिव वर्ब है और इसको ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ये ऑब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो ये पूरा का पूरी बात कही ना, she said, she said that Rohan had sent that romantic letter. उसने कहा था कि रोहन रोहन ने भेजे थे वो रोमांटिक लेटर। ये पूरी की पूरी बात जो है वो इस सैड वर्ब का ऑब्जेक्ट है, तो ये बनेगा आपके सामने नाउन क्लोज, ये बनेगा नाउन क्लोज। अब आओ मैं आपको डेफिनेशन फिर से समझाता हूं। मैंने बोला कि Relative Pronoun क्या काम करते हैं, एडजेक्टिवल क्लोज बनाने के काम आते हैं। और एडजेक्टिवल क्लोज कौन कौन से देखिए, हु, हुम, which, that, ये एडजेक्टिवल क्लोज बनाते हैं जब ये Relative Pronoun का काम करते हैं। दैट जिसके पास भैया बहुत रूप हैं, वो नाउन क्लोज भी बनाता है। नाउन क्लोज कब बनाता है? जब वो कंजंक्शन होता है। तो ये देखो इसने नाउन क्लोज बनाया ना इस दैट ने, ये देखो नाउन क्लोज बनाया इस दैट ने, क्योंकि ये कंजंक्शन बना हुआ था यहाँ पर। क्लियर? तो दैट जो है वो नाउन क्लोज भी बनाता है जब वो कंजंक्शन होता है। दूसरी बात, who, whom, which, that, ये एडजेक्टिवल क्लोज बनाते हैं। और what इकलौता एक ऐसा एक ऐसा इकलौता Relative Pronoun है जो नाउन क्लोज बनाता है। क्लियर हुआ यहाँ पे क्या बोला मैंने भैया? यहां पर देखो that noun clause बनाता है, लेकिन दैट यहां पर क्या होगा, that conjunction होगा। लेकिन व्हाट जो है वो नाउन क्लोज बनाता है, लेकिन दैट वहां पर क्या होगा, दैट वहां पर Relative Pronoun होगा। भैया ये फर्क है यहां पर। और दैट जो है वो एक एडजेक्टिवल क्लोज भी बनाता है, एडजेक्टिवल क्लोज भी बनाता है, लेकिन वहां पर दैट क्या होगा, एक तरीके से दैट जो है वहां पर Relative Pronoun होगा। तो ये फर्क है, आप लोगों को बताया है मैंने कि दैट कितने सारे रूप लेके बैठा है। और कंफ्यूजन या फिर कहें कि प्रॉब्लम बच्चे को यही आती है कि दैट जो है वो क्या क्या कर सकता है भाई, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इसकी। तो उम्मीद करता हूँ कि ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और अभी कहानी ख़त्म नहीं हुई है, अभी कहानी शुरू हुई है। दो प्रैक्टिस करेंगे हम और ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा।
तो आपके सामने तीन सेंटेंसेस मैंने लिख रखे हैं। तीन सेंटेंसेस में है कि I didn't like that that what she had bought for me. यहां पर आपके सामने मैंने जो लिखा है, एक that conjunction लिखा है, एक that relative pronoun लिखा है, एक what relative pronoun लिखा है। आपको डिसाइड करना है, एक बार खुद वीडियो पॉज करके देखिए और आपको कितना समझ में आया एक बार खुद अपने दम पे करके देखिए, मैंने तो करा ही देना है। चलिए उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने कोशिश की होगी, नहीं की है तो एक बार कर लो भैया कहने से। तो आओ जरा, I didn't like, इन तीनों को एक बार साइड में हटा लेते हैं, एक बार जो चीज़ें हैं उनको ब्रेक कर लेते हैं। तो देखिए I didn't like, did जो होगी यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब होगी, नोट जो है ये जो है वो एडवर्ब होगी, लाइक जो है ये यहाँ पर मेन वर्ब हो गई, आई जो है वो सब्जेक्ट होगी, I didn't like ये तो हो गया हमारे सामने। चलो शी जो है सब्जेक्ट होगी, सब्जेक्ट नंबर दो कह सकते हैं क्योंकि पहले पे यहाँ पर आ चुका है नंबर वन। हैड जो है यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब होगी, बोट जो है यहाँ पर मेन वर्ब होगी, फोर जो है यहाँ पर प्रीपोजिशन होगी और मी जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। देखो जरा, I didn't like that that what she had bought for me. अब यहाँ पर आपको डिसाइड करना है कि इन तीन महाशयों में से क्या आएगा। तो चलिए डिसाइड करते हैं हम यहाँ पर। देखो जरा, आ जाते हैं इस पहले महाशय के ऊपर, इस that relative pronoun के ऊपर। क्या ये that relative pronoun आएगा क्या? अगर ये that relative pronoun आएगा तो भैया अपने लिए कोई एंटीसीडेंट मांगेगा नहीं मांगेगा कि भैया इस लाइक, I didn't like, भाई क्या लाइक नहीं करते, कोई चीज तो चाहिए हमें लाइक करने के लिए। यहाँ पे तो कुछ है नहीं ना, वर्ब के बाद यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट लिखा नहीं हुआ जिसको ये भाई साहब रेफर कर दें। तो रेफर कर दें तो सीधा सीधा इनका पत्ता तो कट गया ना यहाँ पर। अब पत्ता कट गया तो ये दो चीजें बचती हैं, या तो that conjunction बचता है या what relative pronoun बचता है। आओ जरा कंजंक्शन भाई साहब पे चलते हैं। पहले तो जरा हम की और जो, इन दोनों से ही हम एक बार हिंदी से कर लेते हैं। दैट जब कंजंक्शन होता है तब इसका मतलब होता है कि, और जो Relative Pronoun that और व्हाट, ये जब Relative Pronoun होते हैं ना दैट और व्हाट, इनका मतलब दोनों का सेम होता है, जो जैसा जिसको। तो इनको एक बार जरा हिंदी से करके देते हैं। देखो जरा, I didn't like, I didn't like मुझे पसंद नहीं है कि what she said bought for me, जो उसने मुझे खरीद, जो उसने मेरे लिए खरीदा है। एक तो ये की से देख लिया हमने, अब दूसरे की हिंदी सुन लो जरा। मुझे नहीं, मुझे पसंद नहीं जो उसने मेरे लिए खरीदा है। एक तो क्लियर हो रहा है कि सर जो ही आएगा, तो जो आएगा तो एक तो व्हाट हो गया यहाँ पर। तो इससे एक तो यहाँ पर हमारे सामने चीज क्लियर हो जाती है मीनिंग से, हिंदी के मीनिंग से, रामबाण है ये हिंदी का, तो तो यहाँ से तो हमारे सामने क्लियर होता है कि व्हाट आता है। चलो एक बार और तरीका से एक दूसरा तरीका और देख लेते हैं। दूसरा तरीका ये है कि देखो भैया, ये जो बोट वर्ब है ना, ये जो बोट वर्ब है, ये बोट वर्ब है, ये कहती है भैया मैं तो हूँ ट्रांजिटिव वर्ब, मैं तो हूँ ट्रांजिटिव वर्ब, और मैं ट्रांजिटिव वर्ब हूँ तो मेरे बाद एक ऑब्जेक्ट आएगा हंड्रेड परसेंट, चाहे या कहीं से लाके दो, अपने को तो एक ऑब्जेक्ट लाके दो, और ऑब्जेक्ट जो है वो नाउन या फिर प्रोनाउन ही बन सकते हैं।
इतनी क्षमता तो भैया इस कंजंक्शन भाई साहब के पास है नहीं, तो इसलिए कंजंक्शन जो है वो इसलिए कट जाता है क्योंकि अगले क्लॉज में मांगी जा रही है एक ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट, तो ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट पूरी कर सकता है what. What क्यों है? क्योंकि एक Relative Pronoun है, प्रोनाउन होने के नाते वो ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट बन ही सकता है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट थी तो इसलिए यहाँ पर व्हाट जो है वो ऑब्जेक्ट बन के आ जाएगा हमारे सामने। तो ये दो चीज़ें हमने देखी हैं कि कैसे व्हाट जो है यहाँ पर आएगा। क्लियर। अगला सेंटेंस और देख लेते हैं। अगला सेंटेंस है कि I didn't like the bag that that what she had bought. आओ जरा यहाँ पर फिर से ब्रेक कर लेते हैं। डिड जो हो गया यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हो गया, नोट यहाँ पर क्या हो गया, एडवर्ब ऑफ एडवर्ब हो गया, यहाँ पे एडवर्ब ऑफ नगेशन कहते हैं। लाइक यहाँ पे मेन वर्ब हो गया, लाइक what भैया बैग लाइक नहीं किया मैंने, ये ऑब्जेक्ट हो गया। आई जो है सब्जेक्ट हो गया, सब्जेक्ट नंबर वन कहेंगे, सेम ऊपर वाला है अपने पास, ठीक है, सब्जेक्ट नंबर दो हो गया। हैड यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब हो गया, बोट यहाँ पे मेन वर्ब हो गया। क्लियर, यहाँ पे बोट यहाँ पे मेन वर्ब हो गया। अब आओ जरा भाई साहब व्हाट से मिलते हैं जरा, क्या व्हाट आएगा क्या भैया? व्हाट तो तब आता ना जब यहाँ पर एंटीसीडेंट ना होता। एंटीसीडेंट तो बैठे हैं ना भैया यहाँ पर, ये दा बैग यानी कहें ऑब्जेक्ट भाई साहब तो आए हुए हैं, एंटीसीडेंट बनने के लिए तो आए हुए हैं, तो इसलिए व्हाट का पत्ता साफ हो गया। व्हाट का पत्ता साफ हो गया, साथ ही साथ इस दैट का भी पत्ता साफ हो जाएगा। पत्ता कैसे साफ हो जाएगा? क्योंकि ये बोट बैठा, बोट कहेगा कि भाई मुझे तो एक क्या चाहिए, वह ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ऑब्जेक्ट जो है वो that he बन सकता है यहाँ पर, क्योंकि वो Relative Pronoun का काम कर रहा है। कंजंक्शन वाला दैट नहीं, प्रोनाउन वाला दैट चाहिए मुझे, तो इसलिए यहाँ पर यह आएगा, ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा यहाँ पर। क्लियर? यहाँ पर क्या बोला है मैंने, उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि यहाँ चल क्या रहा है। क्लियर? अब अगले कॉन्सेप्ट पे चल लेते हैं। ओके, थर्ड जो हमारे सामने जो एग्जाम्पल दिया हुआ है, थर्ड है कि I could not understand, I could not understand, एक मिनट इसका रंग बदल लेते हैं। I could not understand, ये हेल्पिंग वर्ब होगी, not adverb होगी, अंडरस्टैंड यहाँ पे मेन वर्ब होगी, आई जो है सब्जेक्ट हो गई, ही जो है यहाँ पर सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, टोट यहाँ पर मेन वर्ब हो गया। ओके, अब यहाँ पर बात करें कि that, that या फिर व्हाट, इन तीनों में से कौन सा आएगा, इसकी चर्चा कर लेते हैं। अब यहां पर देखा कि I could not understand, भाई क्या समझ नहीं आया, क्या समझ नहीं आया, कोई चीज तो ऐसी होगी। तो यहां पर जो चीज है वो दैट तो आएगा नहीं Relative Pronoun वाला, क्योंकि एंटीसीडेंट बनाने के लिए इसके पास तो कुछ बचा नहीं ना, एंटीसीडेंट बनाने के लिए इसके पास कुछ बचा नहीं यहाँ पर, तो इसलिए that league से बाहर हो गया। बचा यहाँ पर क्या, ये एक तो ये वाला दैट बचा और एक ये व्हाट वाला, ये व्हाट बचा। अब यहां पर दैट आएगा या व्हाट आएगा, एक बार मीनिंग से देख लेते हैं। I could not understand, मैं समझ नहीं पाया कि उसने समझाया था।
एक तो ये मीनिंग हो गया। और अब एक और मीनिंग सुनते हैं इसका। तो की होता है ना, इसका मतलब होता है जो। अब समझो जरा, एक तो ये था मैं समझ नहीं पाया कि उसने समझाया था, एक ये मीनिंग हो गया मैं समझ नहीं पाया जो उसने समझाया था। अरे सर जो वाला मन रहा है तो यहाँ पर व्हाट आएगा। एक तो ये मीनिंग हो गया। दूसरा तरीका और देख लेते हैं जरा। ये जो टोट है ना, ये टोट बनती किससे है? टीच से। और ये टीच वर्ब जो होती है ना, मैं कहूंगा भाई साहब बहुत दगेबाज वर्ब है, बहुत दगाबाज वर्ब है। दगाबाज कैसे है कि भाई ये जो है वो ट्रांजिटिव भी है, ये डाई ट्रांजिटिव भी है और ये इनट्रांजिटिव भी है, ये इनट्रांजिटिव भी है। भैया इसको ऑब्जेक्ट भी चाहिए होता है, इसको दो ऑब्जेक्ट भी चाहिए होते हैं, ये बिना ऑब्जेक्ट के भी आ जाती है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर लगी हुई है वर्ब की सेकंड फॉर्म, और सेकंड फॉर्म लगी हुई है तो यहाँ पर कोई ना कोई एक्शन हुआ था, और एक्शन हुआ था तो यहाँ पर हमें उसका रिसीवर चाहिए होता है, रिसीवर चाहिए होता है, हमें एक ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है, और ऑब्जेक्ट होता है तो यहाँ पर भैया प्रोनाउन जो है उसके पास ही क्षमता है ऑब्जेक्ट बनने की, ना कि कंजंक्शन के पास। तो इसलिए यहाँ पर व्हाट आया, ये बनेगा ऑब्जेक्ट। क्लियर हुआ? उम्मीद कर रहा हूँ कि सारा कॉन्सेप्ट, ये ताम झाम आप लोगों को जो मेहनत कर रहा हूँ वो समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा होगा तो भैया थोड़ा बहुत हमें भी समझा देना कि समझ में आ गया कैसे, लाइक करके, सब्सक्राइब करके चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ रहे हैं तो शेयर वेयर कर देना अपने दोस्तों के पास, हमारी ही भलाई हो जाएगी। और साथ ही साथ भाई नोट्स भी डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ जो है आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगी। लास्ट प्रैक्टिस है हमारे सामने, इसको और ख़त्म कर लेते हैं और आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। मैं कहता हूँ कि आपको कहीं पर जाने की जरूरत नहीं है ये what that relative pronoun समझने के लिए, आपके लिए ये वीडियो काफ़ी है। जितना आप लोगों को कॉन्सेप्ट कराया जा रहा है वो बहुत एक तरीके का रामबाण ही है, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट जो पेड क्लासेस में पढ़ाया जाता है वो आप लोगों को यहाँ पर free of cost, free of cost तो क्या कहूँ भाई, यहाँ पर भी आप अपना टाइम ही दे रहे हो। तो चलिए एक बार खुद ट्राई करिए, इन चारों सेंटेंसेस को ब्रेक करिए और एक बार खुद कोशिश करिए कि क्या आएगा यहाँ पर। ये वाला थोड़ा सा अलग है, ये मैं करवा दूंगा, अगर नहीं होता कोई टेंशन वाली बात नहीं है, तीनों को करके देख लीजिए यहाँ पर। चलो अब बारी आती है मेरी कि मैं करवाऊंगा आप लोगों को। यहाँ पर देखिए पहला सेंटेंस है कि he didn't tell us that that what Rohan had said about Rajesh. ये जो टेल वर्ब होती है ना, अरे भैया तुम्हें क्या दौरे पड़ रहे हैं, ज़्यादा देर होगी ना क्या। अच्छा ये जो टेल वर्ब होती है ना, ये जो वर्ब होती है वो डाई ट्रांजिटिव वर्ब होती है। डाई ट्रांजिटिव बोले तो भैया इनको चाहिए होता है दो दो ऑब्जेक्ट। ये दो ऑब्जेक्ट वाला पंगा मैंने आप लोगों को समझाया हुआ है ना। ये टेल हो गई, ये सेंट हो गई, या फिर कहीं गिव हो गई, ये जितनी वर्ब लिखवा रहा हूँ ना ये लिख लेना। ये गिव हो गई या फिर रिक्वेस्ट हो गई, या फिर हम कहें प्रोमिस हो गई, या फिर मैं कहूँ टीच हो गई, या फिर कहूँ आस्क हो गई, या फिर कहूँ लैंट हो गई। ये जो वर्ब है, आस्क है ये ये लैंट है, या फिर कहूँ ये जितनी भी वर्ब है वो डाई ट्रांजिटिव होती हैं, ये डाई ट्रांजिटिव के तरीके से काम कर सकती हैं। क्लियर? तो इसका ध्यान रख लेना अपना एक बार। तो यहाँ पर जरा देखो, he didn't tell us, he didn't tell us, ये डिडंट ये हो गया हमारे सामने हेल्पिंग वर्ब, नोट ये जो होता है हमारे सामने ये है एडवर्ब, टेल जो है यहाँ पर है ये मेन वर्ब, ही जो है यहाँ पे सब्जेक्ट है, अस जो है he didn't tell us ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। भाई अब बात करें सर ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, ये कॉन्सेप्ट कराया हुआ है मैंने आप लोगों को, तो पिछली वीडियोस खंगाल लेना, ये हाई लेवल का कॉन्सेप्ट है आपके सामने। कहीं सोचो कि सर ये क्या चल रहा है, ये एडवांस है, जो सच कह रहा हूँ मैं पेड क्लासेस में पढ़ाया जाता है, आप लोगों को फ्री दे रहा हूँ, तो लूट लो भैया, ज्ञान मिल रहा है। तो यहाँ पर अस जो है ये हो गया आपके सामने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। अब ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, इस बार इस तीनों भाष्यों को छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। तो रोहन यहाँ पर हो गया सब्जेक्ट नंबर दो। अरे तुमको क्या हो रहा है, है? एक मिनट रुको भैया, इसको एक बार थोड़ा सा रफ कर देते हैं, ये भी चलते चलते दौरे पड़ जाते हैं। तो सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, हेड यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हो गया, सैड यहाँ पर मेन वर्ब हो गया, अबाउट यहाँ पर प्रीपोजिशन हो गई, राजेश यहाँ पर प्रीपोजिशन का प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। तो ये सैड वर्ब जो है ना, ये सैड वर्ब जो है वो एक तरीके से मैंने अभी आप लोगों को बताया, ये है ये है भैया क्या, ट्रांजिटिव वर्ब। ये ट्रांजिटिव वर्ब है। ये कहती है भैया हमको चाहिए ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट चाहिए भैया हंड्रेड परसेंट चाहिए, कहीं से ढूंढ के ला के दो हमको, हमको नहीं पता, हमको तो करना है ब्याह। तो ये वाली ये बात होगी इसकी यहाँ पर। तो ट्रांजिटिव वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट चाहिए, हंड्रेड परसेंट ऑब्जेक्ट चाहिए, एक चीज़ ये ध्यान में रख लेना अपनी। तो यहाँ पर आते हैं जरा, इन तीन महाशयों से मिलते हैं। तो that conjunction आएगी या that relative pronoun आएगा या what relative pronoun आएगा, इसको डिसाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे मैंने बोला ये जो टेल वर्ब है ये है डाई ट्रांजिटिव, ये अपने लिए दो ऑब्जेक्ट मांगेगी। तो दो ऑब्जेक्ट में एक होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, एक होता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। अस जो है यहाँ पे इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, और अब हम चाहिए डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट चाहिए तो यहाँ पर that relative pronoun तो आने से रहा, क्योंकि भैया इसको तो ऑब्जेक्ट चाहिए, रेफर तोड़ना करवाना है हमको भैया, इस अस के बारे में नहीं बताना। इस ये महाशय जो बैठे हैं ये कहते हैं कि हमको हमारे लिए एक ऑब्जेक्ट ला के दो, तो ये दैट इसलिए यहाँ से कट जाएगा। अब यहाँ पर जो है आपको पता है कि इस टेल वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ऑब्जेक्ट चाहिए तो आने वाला जो क्लोज है वही ऑब्जेक्ट का काम करेगा।
तो इसलिए दैट जो है वो एडजेक्टिवल क्लोज बनाएगा, ये Relative Pronoun वाला। कंजंक्शन है तो यहाँ ये नाउन क्लोज बना सकता है, what जो है ये नाउन क्लोज बना सकता है। लेकिन अब जरा ये देखो, ये दैट जो है ये इसने नाउन क्लोज तो बना दिया, लेकिन ये जो सैड वो भाई साहब बैठे ये तो कहते हैं भैया हमको तो ऑब्जेक्ट चाहिए, ऑब्जेक्ट नहीं मिल पाएगा इसको। तो ऑब्जेक्ट जो नहीं मिल पाएगा, जो दैट है ये what, sorry ये what जो है ये आएगा, क्योंकि ये जो है प्रोनाउन है, प्रोनाउन होने के कारण यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट का काम कर देगा। तो यहाँ पर राइट आंसर जो आपके सामने होगा वो होगा ये that, what. Clear हुआ? अगले सेंटेंस पे चलते हैं। अगला सेंटेंस कहता है Ram Amit does not know, तो हम डज हो गया यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब, not हो गया यहाँ पर एडवर्ब ऑफ नेगेशन, नो हो गया यहाँ पर मेन वर्ब। ये भी ट्रांजिटिव वर्ब है भैया, ये भी ट्रांजिटिव वर्ब है। सर कहोगे कि हमको कैसे पता चलेगा ट्रांजिटिव वर्ब है नो? तो एक यहाँ पर ना थोड़े से घुंघरू बचे होंगे इसके, ऐसे बजा कर देख लेना, अगर बज गई तो ट्रांजिटिव है, नहीं बजी तो भैया वो ट्रांजिटिव नहीं है। अरे पगलो, पढ़ने से पता चलता है। मैंने पढ़ा, मुझे पता चल गया, आज मैंने आप लोगों को बता दिया। अब क्या भूलोगे क्या ये ट्रांजिटिव वर्ब है या नहीं? तो ये चीज़ें तो पता होंगी। तो नो होगी यहाँ पर मेन वर्ब, ट्रांजिटिव है। अमित यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट नंबर वन हो गया यहाँ पर। रजत यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट नंबर दो हो गया यहाँ पर। हैज यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, टॉट यहाँ पे मेन वर्ब है। मी इंग्लिश, तो ये मी जो है ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, टॉट मी इंग्लिश, इंग्लिश यहाँ पे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट वाला ये चीज़ मैंने आप लोगों को करवा रखी है, तो पिछली वीडियोस फिर से कह रहा हूँ देख लो देख लो देख लो। इतनी बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि यहीं से ही कहूँ कि सर हमको समझ नहीं आ रहा। तो यहाँ पर इंग्लिश हो गया डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, मी हो गया इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। अब इन तीन महाशयों पे चलें जरा, इनकी बात कर लेते हैं। तो देखो जरा, ये ट्रांजिटिव वर्ब जो बैठी ना, इसको चाहिए अपना ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट चाहिए तो यहाँ पर कोई चीज़ तो है नहीं जिसको भैया ये that relative pronoun एक तरीके से एंटीसीडेंट के तौर पे यूज कर सके, तो इसका पत्ता काट दो ना यहाँ से। अब दो चीज़ें बचती हैं, एक तो ये दैट बचता है और एक ये वट बचता है। अब अगर मैं वट को बनाता हूँ यहाँ पर, भैया वट को ये जो है वो नाउन क्लोज बना देते हैं, तो नाउन क्लोज बना देते हैं तो भैया इस ट्रांजिटिव वर्ब को अपने लिए एक तरीके से पूरा का पूरा ये क्लोज जो है वो नाउन क्लोज बन जाएगा और इस ट्रांजिटिव को अपना ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। लेकिन जरा एक पंगा है यहाँ पे, पंगा ये है, एक वर्ब के लिए आ सकते हैं दो ही ऑब्जेक्ट, एक वर्ब के लिए आ सकते हैं दो ही ऑब्जेक्ट। ये जो टोट है इसके लिए ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगा दिया और एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगा दिया, तो इसकी क्षमता हो जाती है खत्म। कहता भैया हम हो चुके हैं फुल, हमको नहीं चाहिए अब कोई ऑब्जेक्ट बनाने वाले शब्द। तो यहाँ व्हाट जो है वो इस लीक से इसलिए बाहर हो जाता है। तो यहाँ बैठा दैट, ये जीत गया। ओके, तो यहाँ आएगा that. Clear हुआ? उम्मीद कर रहा हूँ ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। That, what, that, ये क्या चल रहा है सर? Relative Pronoun, कंजंक्शन, फिर ये Relative Pronoun, कौन सी कहानी चल रही है? आओ जरा अगले भी बात कर लेते हैं हम जरा।
Amit does not know, Amit does not know वही ऊपर वाला है भाई, सेम टू सेम ऊपर वाला है, थोड़ा बहुत मैंने इसके अंदर चेंज कर दिया है, वही सेम ऊपर वाली चीज़ जो है मैंने लिख दी है, कुछ भी नहीं करना। यहाँ पर आपके सामने क्या मैंने चीज़ हटाई है वो देख लेते हैं एक बार ज़रा। मैंने जो चीज़ हटाई है वो ये हटाई है कि यहाँ पर जो एक इनडायरेक्ट, ये जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हुआ करता था ना, वो मिसिंग है यहाँ से बस। अब जरा समझोगे, देखो जरा, तो ये चीज़ समझ में आई, ये दैट तो आएगा नहीं, ऊपर वाला ही कॉन्सेप्ट है सेम टू सेम, ये दैट ऊपर Relative Pronoun वाला तो आएगा ही नहीं। तो क्या ये दो बचते हैं, एक ये दैट बचता है, एक ये वट बचता है। अगर सर ये वट ना होता, अगर यहाँ पर अगर आप ये इंग्लिश लगा लेते, अगर यहाँ पे इंग्लिश लगा लेते तो इसको इनडायरेक्ट डायरेक्ट ऑब्जेक्ट मिल जाता, तो इसलिए वट के चांसेस खत्म हो जाते। अब यहाँ पर क्या आएगा, अब जरा इसकी हिंदी बनाते हैं, समझो जरा। Amit does not know that, पहले दैट से बनाते हैं। Amit does not know that Rajat has taught me, कि अमित नहीं जानता कि रजत मुझे पढ़ा चुका है। अमित नहीं जानता कि रजत मुझे पढ़ा चुका है, इसकी की से तो हिंदी ये बन गई। आओ जरा अगले वाले की देख लेते हैं। अगले वाले में ये बनता है जो, इसकी क्या बनेगी हिंदी, अमित नहीं जानता जो रजत मुझे पढ़ा चुका है। सर दोनों सुनने में तो बड़े सही लग रहे हैं, अरे सब सही लग रहे हैं दोनों सुनने में, तो दोनों ही आएंगे यहाँ पर। भैया आप यहाँ पर दोनों ही लगा सकते हो, कोई मर्जी आपकी। आप वट लगाओगे तो इस टोट वर्ब का ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बन जाएगा, अगर वो नहीं लगाना चाहते ये इस दैट से भी काम चल जाएगा, कोई भी आपको नहीं रोकने वाला इस चीज़ के अंदर। तो ये दोनों ही आ सकते हैं यहाँ पर। तो ये कॉन्सेप्ट मुझे आप लोगों को समझाना था कि कब कहाँ दैट लगेगा, कब कहाँ नहीं लगेगा। यहाँ देखिए ऊपर वाले में एंटीसीडेंट नहीं था तो बच्चा फटदनी से सोचेगा अरे सर ये कहाँ गया, ऊपर वाले में एंटीसीडेंट नहीं था तो बच्चा फटदनी सोचेगा अरे वट लगाते हैं, दैट नहीं आएगा। भैया दैट आएगा वहाँ पर, क्योंकि अगले क्लोज में ना हमें ऑब्जेक्ट चाहिए ना हमें सब्जेक्ट चाहिए, तो इसलिए वट जो है वो लीक से इसलिए बाहर हुआ यहाँ पर। यहाँ पर बात करें कि दैट यहाँ क्यों आया और वट यहाँ क्यों आया, क्योंकि मीनिंग से भी सही है और ग्रामेटिकली भी वहां पर सही सही चीज बन रही है। क्लियर है? अब आ जाते हैं लास्ट सेंटेंस के ऊपर। लास्ट सेंटेंस है she promised, promised जैसे मैंने ऊपर लिखा ना प्रोमिस्ड, एक डाई डाई ट्रांजिटिव है, दो चाहिए होते हैं इसको, तो मतलब दो ऑब्जेक्ट चाहिए होते हैं। She promised, promised यहाँ पर बनेगी वर्ब, she यहाँ पर है सब्जेक्ट, मी यहाँ है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है तो यानी इसको एक और ऑब्जेक्ट चाहिए, एक और ऑब्जेक्ट चाहिए तो दैट जो है वो Relative Pronoun बनने से रहा, क्योंकि वो एडजेक्टिवल क्लोज बनाएगा। एडजेक्टिवल क्लोज बनाएगा तो वो वहां पर किसी नाउन को यहाँ पर रेफर कर रहा होगा, हमें रेफर नहीं करवाना, इस प्रोमिस को एक अलग से हमें सब्जेक्ट चाहिए, वो ऑब्जेक्ट चाहिए। तो यहाँ पर ये दैट जो वो Relative Pronoun नहीं है, एक कंजंक्शन है। वैसे लड़ाई इसके ऊपर है नहीं। चलो यहाँ पर शी जो है यहाँ पर सब्जेक्ट नंबर दो हो गई, वुड जो है हेल्पिंग वर्ब है, गिव जो है मेन वर्ब है, मी जो है यहाँ पर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। क्लियर, यहाँ पे इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गई। यहाँ पर आगे की बात करें यहाँ ये जो दैट है, ये व्हाट है, ये what ever है, इन तीन महाशयों को छोड़ते हैं, आगे चलते हैं। अरे यहाँ पर एक छोटी सी छोटी सी मिस्टेक हो गई हमसे। मिस्टेक ये होगी, what ever के बाद एक वर्ड आना था वांटेड, ये एक वर्ब है यहाँ पर, ठीक है। मैं ऐसे ये चीज़ें लिखने में गलती हो जाती है, कोई ना, इतनी बड़ी बड़ी पी पी टी मुझे बनानी होती है, थोड़ी मोटी जो गलती होती है थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना। तो ये ऐसे सेंटेंस है, she promised me that she would give me that what whatever wanted if I topped the exam. If यहाँ पर कंजंक्शन है, आई सब्जेक्ट है, टॉप्ड मेन वर्ब है, टॉप्ड वर्ड एग्जाम है, एग्जाम क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। तो यहाँ पर अब बात करें she promised, ये प्रॉमिस से लेकर बात की बात जितनी भी जो बन रही है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये इस प्रॉमिस वर्ब का बनेगा क्या, अरे मी से नहीं, या यहाँ से लेकर, एक मिनट इसको रफ कर देते हैं, ये मी से ले, अरे भाई सारा ही गया ना, चलिए कोई ना कोई ना, मुझे लगता है कि ये चीज़ें जो हैं आपको आपने लिख ली होंगी, नहीं लिख ली है तो वीडियो पीछे करके लिख लेना क्योंकि दोबारा से नहीं लिखा जाएगा। ये मैं जल्दी से लिख देता हूँ। प्रॉमिस होगी, यहाँ पर मेन वर्ब होगी, शी यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, मी जो है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, दैट यहाँ पर कंजंक्शन हो गई, शी यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया, वुड यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हो गया, गिव यहाँ पे मेन वर्ब हो गई, मी फिर से इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बनेगा। ये इन तीनों को छोड़ देते हैं और यहाँ पर एक वर्ब वर्ब थी, वांटेड थी, वो मैं लिखना भूल गया था इसलिए मैं लिख रहा हूँ। इफ यहाँ पे कंजंक्शन हो गया, आई यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया, टॉप्ड यहाँ पर मेन वर्ब हो गया, एग्जाम जो है यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गया। क्लियर यहाँ पे। अब she promised, promised जैसे मैंने कहा ये जो है वो डाई ट्रांजिटिव वर्ब है, अपने लिए दो ऑब्जेक्ट चाहिए, एक ऑब्जेक्ट आ चुका है मी और एक और ऑब्जेक्ट चाहिए, वो इस दैट से लेकर इस एग्जाम तक है। तो ये जो है पूरा का पूरा एक नाउन क्लोज बना हुआ है, तो ये पूरा का पूरा एक नाउन क्लोज बना हुआ है, लिख देता हूँ नाउन क्लोज है। तो यहाँ तो दिक्कत नहीं है, दिक्कत कहाँ है, दिक्कत इन भाई साहब इनमें है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो है दैट है, ये Relative Pronoun वाला आएगा या फिर ये कंजंक्शन आएगा, इसकी और डिस्कस कर लेते हैं। इसका डिस्कस कर रहे हैं तो मैंने जैसे कहा गिव जो है यहाँ पर है, ये गिव बैठा है, ये बैठा है डाई ट्रांजिटिव के तौर पे, कहता मैं तो दो ऑब्जेक्ट लूंगा, एक से तो मैं काम नहीं मानूंगा भाई। तो ये मी जो है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बैठा, तो Relative Pronoun से इसलिए इसका पीछा छूटता है क्योंकि भैया वो तो आ, क्या कहते हैं, Relative Pronoun जो है वो तो एडजेक्टिवल क्लोज बनाने का काम आता है, नाउन क्लोज या फिर कहीं ऑब्जेक्टिवल क्लोज के बनाने का काम नहीं आता, इसलिए इसका पीछा हटा। अब ये कंजंक्शन भी क्यों हटेगा, मैं काट देता हूँ, क्यों हटेगा, इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो वांटेड जो वर्ब बैठी है ना, ये अपने लिए मांगेगी सब्जेक्ट, ये अपने लिए मांगेगी सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट जो है वो that conjunction तो बन नहीं सकती, इसलिए that relative pronoun और that conjunction दोनों ही लिंक से बाहर हो गए हमारे सामने। अब यहाँ पर ये व्हाट और what ever बचते हैं, इसका मतलब बताता हूँ, इसकी हिंदी होती है जो और जो कुछ भी, what ever का मतलब होता है जो कुछ भी, इसकी हिंदी होती है। अब जरा हिंदी बना के देखो, इसकी हिंदी होती है she promise मी, उसने मुझे प्रॉमिस किया था, इसने मुझे प्रॉमिस किया था कि she would give me, कि वो मुझे देगी, मी that या she she would give me, वो मुझे देगी, what ever, जो मैं चाहता हूँ, जो मैं चाहता हूँ अगर मैंने एग्जाम में टॉप किया। एक तो ये हिंदी होगी इस व्हाट को लेकर, she promise मी, उसने मुझे प्रॉमिस किया था कि वो मुझे देगी जो मैं चाहता हूँ अगर मैंने एग्जाम में टॉप किया। और एक इसकी हिंदी होगी, उसने मुझसे प्रॉमिस किया था वो मुझे देगी जो कुछ भी मैं चाहता हूँ अगर मैंने एग्जाम में टॉप किया था। दोनों ही सही है, व्हाट और what ever में सही, दोनों ही दोनों सही है, what ever, what और what ever दोनों ही सही है। सर करवा क्यों रहे हो? करवा इसलिए रहा हूँ क्योंकि प्रेफर भैया इस what ever वाले को करना, ठीक है, भले ही दोनों सही है लेकिन प्रेफर क्या है, what ever वाले को ही करना। Who who ever, ये वाली जो चीज़ें होती है ना, वही मतलब व्हाट और what ever, whom whom ever, ये वाला सेम कॉन्सेप्ट ही है। यहाँ पर मैंने आप लोगों को ये वाला चीज़ करवा दी। तो ये तो था आज आपके सामने which, what, that versus what, ये सारा कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को इस वीडियो में करवाने की कोशिश की और बहुत अच्छे से मैंने करवाने की कोशिश की, जितना मुझे लग रहा है, जितना मुझे समझाया जा रहा था। अगर आप लोगों को समझ में नहीं आया तो एक ही तरीका है कि भैया वो आप जो है वो कमेंट सेक्शन का यूज़ करें, मुझे बताएं कि क्या समझ में नहीं आया, कहाँ दिक्कत आई, ताकि मैं रिजोल्व कर पाऊँ आने वाली वीडियोज़ के उसके अंदर। मुझसे पूछो कि कहाँ दिक्कत है, टेलीग्राम का लिंक दिया है, वहाँ पर भी जाके आप मुझसे पूछ सकते हो, फेसबुक का भी है, हर चीज़ है मुझसे कनेक्ट करने की मैंने आप लोगों को चीज़ दे रखी है। साथ ही साथ भैया समझ में आया गया हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना भैया, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हो तो। पीडीएफ हमने आप लोगों को बताई दी है और बहुत जल्द ये वीडियो जो कह सकते हैं कि प्रोनाउन जो है आपका ख़त्म होने वाला है, तो कनेक्ट रहना, पिछली वीडियोस देख लेना, आपके लिए प्लेलिस्ट बना रखी है। तो बस बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है, अब अलविदा लेते हैं। Thank you for watching this video.